नमस्कार दोस्तों, कक्षा छठी वाले छात्रों जल्दी से अपना सामाजिक विज्ञान का बिल्कुल असली वाला पेपर देख लो। यही पेपर आपकी परीक्षा में छपने वाला फुल गारंटी के साथ। आपको इस पेपर का संपूर्ण उत्तर इसी वीडियो में मिलने वाला है। तो इस पेपर का हमारा पहला प्रश्न दिया, इनमें से किस गैस को प्राणवायु कहा जाता है? तो इसमें आपको राइट आंसर सी वाला ऑक्सीजन लगाना है। दूसरा प्रश्न आपका दिया है, भारत में गेहूं जो लगभग कितने वर्ष पूर्व उपजाना प्रारंभ हुआ था? इसमें आपको राइट आंसर डी वाला लगभग आठ हजार वर्ष पूर्व आपको लिखना है। तीसरा प्रश्न देख लीजिएगा, प्राचीन काल में लोग किस भाषा का प्रयोग करते थे? इसमें आपको राइट आंसर सी वाला संसद आपको लगाना है। चौथा आपका प्रश्न देख लीजिएगा, ऋषि पतंजलि द्वारा भारतीय दर्शन की किस शाखा का प्रतिनिधित्व किया गया था? इसमें आपको राइट आंसर सी वाला योग आपको लगाना है। अब आपका पांचवा क्वेश्चन देख लीजिएगा, जिस स्थान में मजदूर लोग अपनी सेवाएं देने के लिए इकट्ठे होते हैं उसे कहते हैं। तो इसमें आपको राइट आंसर ए वाला लेबर चौक आपको लगाना है। अब यहाँ पर अगला प्रश्न देख लीजिएगा, प्रश्न संख्या छह से लेकर दस तक के आपके खालतन दे जो आपकी परीक्षा में एक एक नंबर के आने वाले हैं। तो आपका छठा खालतन दिया है, उपनिषद खालतान ग्रंथों का हिस्सा है, तो इसमें आपको लिखना होगा वैदिक आपको लिखना है। अब आपका सातवां खालतन देख लीजिएगा, भरूच का यूनानी नाम खालतान है, तो इसमें आपको लिखना होगा बेरी गाजा आपको लिखना है। अब आपका आठवां खालतन देख लीजिएगा, खालतन के कार्यालय में जमीन से जुड़े विवाद के मामले सुने जाते हैं, तो इसमें आपको तहसीलदार लिखना है, अच्छे से लिख लीजिएगा। अब आपका नौवां खालतन देख लीजिएगा, वह स्थान जहाँ बहुत सी दुकानें होती है खालतन कहते हैं, तो इसमें आपको लिखना होगा बाजार आपको लिखना है। अब आपका दसवां खालतन देख लीजिएगा, खालतान समोआ द्वीप पर किया जाने वाला एक महत्वपूर्ण कार्य है, तो इसमें आपको लिखना होगा मछली पकड़ना लिखना है। अच्छे से लिखकर याद कर लीजिएगा क्योंकि पूरा का पूरा पेपर आज यही छपने वाला है आपकी परीक्षा में। अब इस पेपर का हमारा अगला प्रश्न देख लीजिएगा, प्रश्न संख्या 11 से लेकर 16 तक के आपके अति लघुत्तरीय प्रश्न पूछे जाने वाले हैं जो आपकी परीक्षा में दो दो नंबर के आने वाले हैं। तो आपका 11 प्रश्न दिया है, पूरा पाषाण काल को कितने भागों में बांटा गया है? तो इसमें आपको लिखना होगा पूरा पाषाण काल को तीन भागों में बांटा गया है। तो इन सभी के आंसर आपको बता देंगे, ठीक है। बारहवां प्रश्न देख लीजिएगा, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर कोरेगांव क्यों जाना चाहते थे? इसके बारे में आपको लिखना होगा। तेरहवां प्रश्न देख लीजिएगा, ग्रामीण क्षेत्र में आजीविका के साधन क्या है? इसके बारे में आपको लिखना परीक्षा में। चौदह प्रश्न देख लीजिएगा, ऐसे दो देशों के नाम बताइए जहां समानता के लिए संघर्ष हुआ। अब आपका पंद्रह प्रश्न देख लीजिएगा, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो इसमें परीक्षा में लिखना होगा अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस आठ मार्च को मनाया जाता है। अब आपका सोलह प्रश्न देख लीजिएगा, जिनिंग मिल का कार्य लिखिए। अब दोस्तों मैं आपको 11 से लेकर 16 तक के प्रश्नों के उत्तर बता देता हूं, उसके बाद आपको इनके उत्तर बताने के बाद आपको 17 से लेकर 22 तक के प्रश्न बता दूंगा, उसके बाद आपको उनके उत्तर भी बता दूंगा, उसके बाद आपको 23 से लेकर 26 तक के प्रश्न है, उसके बाद आपको आंसर भी बता दूंगा।
हाँ तो यहाँ पर उत्तर देख लीजिएगा, ये हमारा ग्यारहवें प्रश्न का उत्तर आपका हो जाएगा, ठीक है। और बारहवीं का उत्तर आपको स्वयं अपनी बुक से लगा लेना है, ठीक है। और तेरहवीं का आंसर आपको दिया है, तेरहवीं की बात ये हमारा चौदह प्रश्न उत्तर आपका हो जाएगा, अच्छे से लिख लीजिएगा अपने रफ कॉपी में। चौदह के बाद हमारा पंद्रहवें प्रश्न उत्तर आपका हो जाएगा और सोलहवें का आंसर भी आपका हो जाएगा। अब दोस्तों हम यहाँ पर चलते हैं सत्रह से लेकर बाईस तक के प्रश्नों पर। हाँ तो यहाँ पर सत्रह से लेकर बाईस तक के प्रश्न देख लीजिएगा जो आपकी परीक्षा में तीन तीन नंबर के आने वाले हैं। तो आपका सत्रह प्रश्न दिया है शुद्ध ग्रह एवं उल्कापिंड में आपको अंतर लिखना होगा। अट्ठारहवां प्रश्न आपका दिया है लीप वर्ष किसे कहते हैं, लीप वर्ष में कितने दिन होते हैं। अब आपका उन्नीसवां प्रश्न दिया है हड़प्पा कालीन सभ्यता के पतन के कारण आपको लिखना होगा परीक्षा में। बीसवां प्रश्न देख लीजिएगा, प्राचीन काल में आयुर्वेद के प्रसिद्ध चिकित्सकों के नाम आपको बताना है। इसके साथ आपका इक्कीसवां प्रश्न दिया है पश्मीना साल के लिए कौन सा राज्य प्रसिद्ध है एवं क्यों, इसके बारे में आपको लिखना होगा। अब ये बाईसवां प्रश्न आपका दिया है लोकतांत्रिक सरकार से क्या से, इसके बारे में आपको लिखना है परीक्षा में। अब दोस्तों मैं आपको सत्रह से लेकर बाईस तक के प्रश्नों के उत्तर बता देता हूँ। ये हमारा सत्रहवें प्रश्न का उत्तर आपका हो जाएगा, ठीक है। अच्छे से लिख लीजिएगा अपने आपको में। सत्रह के बाद ये हमारा अट्ठारहवें प्रश्न का उत्तर आपका हो जाएगा। अट्ठारहवें के बाद यहाँ पर हमारा उन्नीसवें प्रश्न का उत्तर मैं बता देता हूँ, नीचे हम चलेंगे तो यहाँ पर देख लीजिएगा आपको उन्नीसवें यहाँ पर हमारा हो जाएगा उन्नीसवें प्रश्न उत्तर, ठीक है। अच्छे से लिख लीजिएगा। उन्नीसवें के बाद नीचे वाला हमारा बीसवें का आंसर हो जाएगा और यहाँ पर हमारा इक्कीसवें प्रश्न का उत्तर आपका हो जाएगा, ठीक है। इक्कीसवें के बाद आगे हम चलेंगे तो यहाँ पर आपको बाईसवें प्रश्न का उत्तर आपका मिल जाएगा, ठीक है। अब हम चलते हैं पर तेईस से लेकर छब्बीस तक के प्रश्नों पर, उसके बाद उनके आंसर भी आपको बता देंगे। तो आप यहाँ पर तेईस से लेकर छब्बीस तक के प्रश्न देख लीजिएगा जो आपकी परीक्षा में पांच पांच नंबर के आने वाले हैं। तो यहाँ पर हमारा तेईसवां प्रश्न दिया है, भौतिक मानचित्र एवं राजनीतिक मानचित्र में आपको अंतर बताना है। इसके साथ आपको बताना होगा कि ये कहाँ कहाँ पर प्रयोग होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर चौबीस प्रश्न आपका दिया है, उत्तरी मैदानों में अधिक जनसंख्या निवास करती है, ऐसा क्यों होता है, इसके बारे में आपको लिखना है। पच्चीसवां प्रश्न आपका दिया है, कलिंग युद्ध के बाद अशोक के विचारों पर कौन कौन से परिवर्तन हुए, इसके बारे में आपको लिखना होगा। छब्बीसवां प्रश्न देख लीजिएगा, पंचायती राज के तीन स्तरों के नाम बताना होगा तथा जिला पंचायत का आपको कार्य भी लिखना है परीक्षा में। अब मैं आपको तेईस से लेकर छब्बीस तक के प्रश्नों के उत्तर बता देता हूं। ये हमारा तेईसवें प्रश्न उत्तर आपका हो जाएगा, ठीक है। अच्छे से लिख लीजिएगा अपनी रफ कॉपी में, ठीक है। तेईसवें के बाद नीचे वाला हमारा चौबीसवें का आंसर हो जाएगा और ये हमारा पच्चीसवें प्रश्न उत्तर आपका दिया है और ये हमारा छब्बीसवें प्रश्न उत्तर आपका दिया है। पूरा का पूरा पेपर आप अच्छे से याद कर लीजिएगा, ठीक है। और परीक्षा देने के बाद, ठीक है, जब आप आओगे घर पर तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा कि पेपर आया कि नहीं आया, ठीक है। आपको नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, जब जय हिंद, वंदे मातरम।